Hello everyone, this is Swati and welcome to swaki's kitchen and lifestyle. I really hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और टाइटल देख के आपको पता चल ही गया होगा कि आज का वीडियो मैं किस टॉपिक के ऊपर बनाने वाली हूँ। आज मैं आपके साथ मेरा food processor जो है उसका पूरा डिटेल रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। तो उसके साथ बहुत सारे अटैचमेंट्स हैं, जैसे मैंने आपको लास्ट ब्लॉग में बताया था कि उसके साथ बहुत सारे अटैचमेंट्स हैं। तो एक एक अटैचमेंट जो है वो मैं आपके साथ आज बताने वाली हूँ, उसका यूज़ कैसे है। तो पहले मैंने उसको यूज़ करके देखा है और उसके बाद ही मैं आपके साथ वो वीडियो शेयर कर रही हूँ। उसको मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। उसके जो तीन ग्राइंडर रहते हैं जो हम डेली यूज़ करते हैं जूस बनाने के लिए या फिर आ, कुछ लहसुन अदरक का पेस्ट निकालने के लिए या फिर बाकी की चीज़ें ग्राइंड करने के लिए, वो तीन ज़्यादा यूज़ किए हैं। और जो आटा गूंदने का एक टूल रहता है वो मैंने ज़्यादा यूज़ किया है। तो इसके अलावा उसके जो बाकी के अटैचमेंट्स हैं वो मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किए थे इससे पहले, बट अभी एक एक मैं उसको यूज़ कर रही हूँ और उसके बाद उसे मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है ये। अगर आपकी जॉइंट फैमिली है, बड़ी फैमिली है और आपके घर में बहुत सारी चीज़ें हर रोज़ बनती है तो आपको ये food processor लेना ही चाहिए। और ये बहुत अच्छी क्वालिटी का है। मैं इसे लास्ट थ्री ईयर से यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अच्छा है, अभी तक बहुत अच्छे से चल रहा है। तो चलिए ज़्यादा डिले ना करते हुए वीडियो की तरफ चलते हैं।
Audio Jungle.
सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूँ कि ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर नहीं है। मैं इसे लास्ट तीन सालों से यूज़ कर रही हूँ और बहुत थोड़े अटैचमेंट्स मैं यूज़ करती थी, बट वीडियो बनाने के पहले ये बाकी की जो भी अटैचमेंट्स है वो मैंने यूज़ करके देखी है एंड then उसके बाद ही मैं इसका रिव्यू आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक्चुअली मैं ये इतना यूज़ नहीं करती थी क्योंकि हम दो ही लोग हैं तो इतने ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। जिस चीज़ की जितने एडवांटेज होते हैं उतने डिसएडवांटेज भी होते हैं और डिसएडवांटेज ये है कि इसको वॉश करते बैठना पड़ता है। तो अगर आप जॉइंट फैमिली से बिलोंग करते हैं, बहुत बड़ा परिवार है आपका, हर रोज़ आपको चॉपिंग, कटिंग, पीलिंग ये सारी चीज़ें करनी होती है, जूसेस बनाने होते हैं, बहुत सारा आटा गूंदना होता है, तो उसके लिए ये जो टूल है, मतलब ये जो मिक्सर है, ये बहुत ही परफेक्ट है। तो चलिए ज़्यादा डिले ना करते हुए हम वीडियो की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ें मैंने ज़्यादा यूज़ की है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये है डो मेकिंग food processor का जो भी अटैचमेंट्स है वो। इसके साथ आपको मिलता है कंटेनर, ये दो अटैचमेंट्स और ऊपर से आपको लिड मिलती है। तो सबसे पहले तो आपको ये वाला जो बड़ा कंटेनर है, ट्रांसपेरेंट है, मेरा थोड़ा गंदा हो गया तो प्लीज़ आप इसको इग्नोर कीजिए। तो इसको आपको फिक्स करना है। फिक्स करने के बाद ये जो दो आपको दिख रहे हैं प्लास्टिक के अटैचमेंट्स वाइट कलर के, वो आपको एक के ऊपर एक इस तरह से फिक्स करने हैं। इसके अंदर आपको आटा डालना है। तो आटा मतलब ये नहीं कि सिर्फ रोटी का आटा, आप कोई भी आटा गूंदने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। जो हम अभी आपको मैंने दिवाली का जो रेसिपीज़ बताए उसका 90 परसेंट तो मैंने इसी में किया है। तो कोई भी आप पालक पराठे का आटा हो या आपका रेगुलर रोटी का आटा हो या फिर कोई आप स्नैक्स बना रहे हो उसका आटा हो, मैंने यहाँ पे शक्कर पारे बनाए थे उसका आटा हो, तो किसी भी चीज़ का आटा आपको गूंदना है तो ये टूल बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पे मैंने आपको शक्कर पारे का जो नमकीन शक्कर पारा है उसका आटा गूंद करके दिखाया था। तो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट आटा गूंद करके रेडी हो जाता है। आपको हाथों से उसको उसको 10 मिनट के लिए 15 मिनट के लिए मसलने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छा चिकना आटा यहाँ पे बनकर रेडी हो जाता है। बट आपको थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। अभी मैं इसको तीन साल से यूज़ कर रही हूँ तो मुझे पता चल गया है कि कितना पानी मुझे डालने की ज़रूरत है, कितना नहीं। तो ये सारी चीज़ें मुझे प्रैक्टिस से हो गई है, तो मैं बहुत अच्छे से इससे काम अपना चलाती हूँ। उसके बाद ये बाकी के तीन जार जो कि रेगुलर हर एक मिक्सर के साथ आपको मिलते हैं, वो तीन मैंने यूज़ किए हैं। आपको यहाँ पे एक छोटा, मीडियम और बड़ा जूस का जो जार रहता है वो मिलता है आपको। तो ये तीनों जार जूस बनाने के लिए या फिर छोटी मोटी चीज़ें ग्राइंड करने के लिए, पाउडर बनाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये कॉमन है, हर चीज़ किसी के साथ मिलता है, तो इसके साथ भी आपको प्रोवाइड किया जाता है। उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है हमारा जूस बनाना। तो हम हर रोज़ जूस बनाते हैं बच्चों के लिए वगैरह, एप्पल का जूस, पाइनएप्पल, संतरी, मौसम्बी या फिर अनार का जूस, चीकू, मिक्स जूस, जो भी हम जूस बनाते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये वाला जो सेम कंटेनर है, हर एक चीज़ के लिए सेम कंटेनर यूज़ करना है आपको। Food processor का जो सेकंड पार्ट है उसके लिए एक ही कंटेनर आपको मिलता है जिसके अंदर सारी की चीज़ें आपकी बनती हैं। तो वो कंटेनर आपको फिक्स करना है। ऊपर से ये दो वाइट अटैचमेंट्स आपको मिलती है, वो आपको फिक्स करनी है। ये जो बड़ा वाला रॉड है आपको नीचे की तरफ से लगाना है, ऊपर से आपको ये रखना है। तो ये जो अंदर की अटैचमेंट्स है वो रॉ मटेरियल है वो यहाँ पे अटका देती है। मतलब आपको सपोज़ संतरे का जूस बना रहे हैं तो जो भी रॉ मटेरियल रहता है छानने के बाद वो यहाँ पे अटक जाता है और पूरा जो जूस है हमारा वो नीचे कंटेनर में गिरता है। तो मैं आपको करके दिखाती हूँ तो आपको समझ में आएगा। तो इसको फिक्स करने के बाद ऊपर का ढक्कन लगाना है और ये ढक्कन अलग से है और आटे का जो ढक्कन है वो अलग से है। तो सेपरेट ढक्कन है यहाँ पे, जूस के लिए अलग और आटा बनाने के लिए अलग है। तो ये थोड़ा उल्टा होता है, तो इसको अच्छे से फिक्स करना है आपको। फिक्स करने के बाद एक एक करके आपका फ्रूट्स जो है वो डालना है। तो यहाँ पे देखिए करने के बाद जो भी जूस बनता है वो नीचे कंटेनर में आता है और जो भी रॉ है वो आपको ऊपर मिलता है इस तरह से। तो आपको सेपरेटली छानते बैठने की ज़रूरत नहीं है।
ये जो जूस मैंने आपको बना के दिखाया है, सारी संतरी मैंने छील ली है और उसके बाद एक एक करके इसके अंदर डाली है। ही फ्रूट लिया है तो इस तरह से आप बना सकते हैं। ये जो संतरा आप ले रहे हैं, अगर आपको बहुत ज़्यादा छील कर और भी आपका मेहनत कम करना है तो उसके लिए और एक अटैचमेंट्स आपको यहाँ पे दिया गया है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, कंटेनर फिक्स करना है और ये जो आप देख रहे हैं वाइट अटैचमेंट थोड़ा राउंड शेप में है, इसको आपको फिक्स करना है। आपको दिख ही रहा होगा, अगर मैं आपको अच्छे से समझा नहीं पा रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसको पहले फिक्स करना है। आपको यहाँ पे एक रॉड रॉड मिलता है वाइट कलर का, वो इसके अंदर डालना है आपको। और ये एक अटैचमेंट है, सर्कुलर अटैचमेंट, जो आप देखते हैं मैन्युअली जो हम जूस निकालते हैं उसके लिए इस तरह के अटैचमेंट्स होते हैं। तो ये अटैचमेंट आपको यहाँ पे अटैच करना है और ऊपर से कट किया हुआ संतरा या फिर मौसम्बी इसके ऊपर रखनी है। जिस तरह से हम मैन्युअली घुमा घुमा के जूस निकालते हैं ना, वैसे ही सेम यहाँ पे आपको करना है। बस आपको घुमाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आप रख दो और मिक्सर चला लो तो ऑटोमेटिकली ये घूमने लगेगा और आपका जूस बनने स्टार्ट हो जाएगा। तो ये मुझे थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है क्योंकि थोड़ा वाइब्रेशंस आपको हाथों को लगते हैं और इसका जो जूस है वो बाहर भी थोड़ा आ सकता है, इस ये थोड़ा हेक्टिक हो सकता है, इसलिए मुझे पहला वाला जो अटैचमेंट है वही जूस बनाने के लिए सबसे अच्छा लगता है। उसके बाद नेक्स्ट जो अटैचमेंट्स है उनकी तरफ हम चलते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली है। यह है ये स्टील की प्लेट। आपको फाइव टू सिक्स प्लेट्स मिलती है। तो ये सारी की सारी प्लेट्स मैं आपको वन बाय वन दिखाती हूँ। तब हमारे घर में हर रोज़ कटिंग, चॉपिंग, पीलिंग या फिर कद्दूकस करना होता है, ये सारी चीज़ें रहती ही है। तो उनके लिए ये स्टील के अटैचमेंट्स हम यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले तो हम जो प्लास्टिक का कंटेनर है वो फिक्स करेंगे। उसके बाद ये वाला जो वाइट कलर का पिलर रॉड जो भी है वो आप बोलते हैं वो फिक्स करेंगे, जो हम आटा गूंदने के लिए यूज़ करते थे वो हम पहले अटैच कर देंगे यहाँ पे। उसके बाद ये वाइट कलर की प्लेट मिलती है और प्लास्टिक की है, वो प्लास्टिक की प्लेट के अंदर आपको ये स्टील का जो है प्लेट वो फिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से फिक्स कर दिया है। सबसे पहले तो मैं इसमें बनाऊंगी चिप्स, जो भी हम आलू के चिप्स बनाते हैं ना हर आ, समर में, हमारे यहाँ तो हर समर में बनते हैं, पूरे साल के लिए बनाकर रखते हैं हम। तो वो चिप्स मैं पहले बना के दिखाऊंगी आपको। तो ये प्लेट मैंने पहले फिक्स कर दी है अच्छे से और इसका जो ऊपर का रॉड दिखता है ना आपको वाइट कलर का, वो हमें नीचे की साइड में करना है, रोटेट करके अच्छे से इसको फिक्स करा देना है, टाइट करा देना है अच्छे से। उसके बाद हम ऊपर का ढक्कन लगाएंगे, जो हम आटा गूंदने के लिए यूज़ करते थे ढक्कन, वही ढक्कन हमें अच्छे से फिक्स कर देना है। एक बार आप चला के देख लीजिए कि प्लेट जो है वो अच्छे से फिक्स हो गई है या नहीं। और उसके बाद जो हमने आलू छील करके रखे थे वो हम इसमें डालेंगे। तो सिंपली आपको आलू डालते जाना है, ऑटोमेटिकली ये चिप्स बनाना स्टार्ट हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि तीन आलू मैंने छील करके लिए थे, जो कि तीन सेकंड के अंदर अंदर इसके अंदर चिप्स बन के रेडी हो गए हैं। तो कोई ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, आप देख सकते हैं इतने अच्छे से चिप्स बनकर रेडी हो गए हैं। और हाँ, यहाँ पे मैं और एक बात आपको बोलना चाहूँगी कि इसके ऊपर आप देख सकते हैं ये एक वाइट कलर का मैं प्रेशर देने के लिए जो टूल यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पे अलग सा टूल है वाइट कलर का, जो कि मेरा गुम हो गया है अभी। तो मैं आपको इमेज यहाँ पे डाल दूँगी, उस तरह से दिखता है वो, एक्चुअली मेरा गुम हो गया है। तो मैं जूस का जो टूल है जो प्रेस करने के लिए यूज़ करती थी, वही टूल मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं तीन सेकंड के अंदर अंदर सारे चिप्स जो है वो मेरे बनकर रेडी है। तो है ना ये कमाल की चीज़, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी जब मैंने प्लेट्स यूज़ करना स्टार्ट कर दिया था। बट मैं ये सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं बनाती हूँ, मम्मी देती है या फिर सासू माँ देती है, तो मैंने अभी तक यहाँ पे नहीं बनाई है। तो इसी तरह से आपको गाजर का हलवा बनाना है या फिर कोकोनट को आपको ग्राइंड करना है, छोटे-छोटे जो हम कोकोनट कद्दूकस करके लेते हैं, खीरे को कद्दूकस करके लेना है या फिर मूली को कद्दूकस करके लेना है, तो उन सारी चीज़ों के लिए अलग-अलग अटैचमेंट्स यहाँ पे दी गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं और आपको मूली को कद्दूकस करके दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही छोटा होल वाला अटैचमेंट लिया था, तो बहुत छोटी हो गई थी। आप इससे बड़ा वाला जो रहता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से ये सारी स्टील के अटैचमेंट्स आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सबसे फाइनली मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ चॉपिंग अटैचमेंट्स, जो कि आपको अगर किसी चीज़ को कट करना है तो कट करने के लिए बहुत ही फाइनली चॉप करना है उसको, बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करना है, दिखाई भी ना देगी। तो जिस तरह से आटा गूंदने के लिए हम एक अटैचमेंट्स यूज़ करते हैं ये वाली, तो वो डालनी है। और उसके ऊपर ये कटर का एक अटैचमेंट रहता है, जो कि सेम हम जो डो बनाने के लिए यूज़ करते हैं ना उसी तरह से दिखता है, बट इसके दोनों साइड से आपको स्टील की ब्लेड मिलेगी। तो इसको आपको फिक्स करना है और उसके बाद आपको जो भी कट करना है, तो यहाँ पे मैं आपको आ, मेथी के पराठे बनाने वाली हूँ आज मैं। तो मेथी के पराठे का जो आटा है टोटल वो गूंद के दिखाऊंगी। सबसे पहले थोड़ी मेथी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, पूरी एक साथ नहीं डाल रही हूँ, थोड़ी ही मैंने डाली है, उसे फाइनली चॉप करके लिया है। और उसके बाद आ, बाकी की जो बची हुई मेथी थी वो मैं डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाली है आ, हरी मिर्च, तीन बड़ी-बड़ी हरी मिर्च मैंने यहाँ पे डाली है। उसके बाद लहसुन की कलियाँ डाली है मैंने दो तीन। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद आप यहाँ पे भी नमक डाल सकते हैं या फिर आटा गूंदते टाइम पे भी नमक डाल सकते हैं, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नहीं डाला है, डायरेक्टली जब मैं आटा गूंद रही थी तो उसी टाइम पे मैंने नमक डाला है। तो ये सारी चीज़ें डाल करके मैं इसे अच्छे से चॉप कर लूँगी। आपको दिखाती हूँ मैं कि चॉप करने के बाद किस तरह से दिखती है मेथी। आपको समझ में भी नहीं आएगा कि हमने इस तरह से चॉप की है।
तो आप देख सकते हैं बहुत ही फाइनली चॉप हो जाती है। इसी तरह से आप प्याज, टमाटर, पराठे में जो भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं वो इस तरह से फाइनली चॉप कर सकते हैं। और उसके साथ साथ ये स्पून भी आपको मिलता है, इसके अंदर की जो चीज़ें आपने बनाई है वो निकालने के लिए आपको प्लास्टिक का इस तरह से चम्मच भी मिलता है, जिसके पीछे से आपको एक होल दिखाई देगा, जो कि आप कंटेनर के अंदर के जो स्क्रू होते हैं ना उनको निकालने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सो, अब ये चॉपिंग का जो अटैचमेंट है वो हम निकाल देंगे और उसके बाद डो बनाने के लिए जो अटैचमेंट लगता है वो हम यहाँ पे लगा देंगे। तो वो मैंने लगा दिया है और गेहूं का आटा इसके अंदर डाला है, दो तीन चम्मच मैंने गेहूं का आटा डाला है। और अब हम इसे अच्छे से चलाएंगे पहले, ताकि जो मेथी और जो आटा है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। पानी की कंसिस्टेंसी भी हमें समझ में आ जाएगी कि हमें कितना पानी डालना है और ऊपर से हम उतना पानी डालेंगे और इसे अच्छा इसमें बहुत अच्छे से चिकना आटा हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं जब भी हम मेथी के पराठे बनाते हैं तो बहुत सारी लेडीज़ को प्रॉब्लम होता है कि मेथी जो है वो बड़ी-बड़ी दिखने लगती है, अच्छे से चॉप नहीं होती है। तो इसलिए आप देख सकते हैं कि बिल्कुल समझ में नहीं आता है कि ये मेथी के पराठे हैं या किसी दूसरे ग्रीन वेजिटेबल के। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इसके अंदर मेथी जो है वो फाइनली चॉप हो गई। तो इसी तरह से बाकी की चीज़ें भी आप चॉप कर सकते हैं। मैंने बस एक एक चीज़ें आपको demo करके दिखाई है। I really hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट कर देना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना।
This is for today's video. I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा और पसंद आया होगा। तो अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो मुझे डेफिनेटली ऐसा लगता है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को एक लाइक दीजिए, नीचे कमेंट कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए इस तरह के वीडियोस देखने के लिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.